नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे official YouTube channel GS by Neeraj sir में। कैसे हैं आप सब? मैं उम्मीद करता हूँ स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, अपनी तैयारी में व्यस्त होंगे। मित्रों, यहाँ तैयारी कहने का मतलब है कि आप चाहे ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर आर्ट की तैयारी कर रहे हों, यूपी वाली, या फिर केंद्रीय विद्यालय संगठन वाली, या फिर डीएसएसएसबी वाली, या किसी अन्य राज्य की जो आपको इंटर कॉलेज में लेक्चरर बनाने के लिए हो, सभी के लिए आर्ट टीचर के लिए इम्पोर्टेंट है डाटा, उसमें इफ बट नहीं रखना है। ठीक, आराम से ओ एम आर शीट उठा लीजिएगा, ओ एम आर शीट पे ही प्रैक्टिस करिएगा, क्योंकि इसका नाम ही है प्रैक्टिस पेपर। क्या? पीपी, प्रैक्टिस पेपर होता है। इसमें हम लोग 125 क्वेश्चंस देखते हैं और 125 क्वेश्चंस कम समय में देखते हैं। कैसे? कम समय में देखते हैं, और उसी में आपको हम ओ एम आर भरने का भी बताते हैं कि ओ एम आर इसका ये होगा, इसका ये होगा। तो आराम से ओ एम आर शीट ले लीजिएगा। ओ एम आर शीट हमने मॉडल पेपर में इंक्लूड कर दिया है। मॉडल पेपर से पीछे निकलवा के उसका जीरोक्स करवा लीजिएगा। 10 20 50 सीट जो भी आपको प्रैक्टिस करना हो आराम से रखे रहिएगा, उससे प्रैक्टिस करिएगा। तैयारी आपकी अपने आप बेटर हो जाएगी, उसमें कोई डाउट्स नहीं है। आप कहीं भी पढ़ रहे हो, किसी भी जगह पढ़ रहे हो, हर जगह आपको यही बताया जाएगा, आप प्रैक्टिस जरूर करें। जिस किसी को फॉलो करते हो उसको फॉलो करें, हमें कोई रोक टोक नहीं है, ना कुछ हमारा आप पे प्रभाव होता है। पढ़ते हैं अच्छी बात है, नहीं पढ़ते हैं और अच्छी बात है। ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कौन सा टीचर अच्छा, कौन सा टीचर बुरा। मैं कमेंट बॉक्स देखता हूँ, कभी-कभी लोग लड़ाई लड़ लेते हैं आपस में ही कि हमारा टीचर बहुत अच्छा है। ऐसा नहीं करना है, जिसको जो लिखना है लिखने दो, क्या फ़ायदा है। धीरे-धीरे उनका भी मन परिवर्तित हो जाएगा, बदल जाएंगे। समय सबको बदलवा देता है। आप जानते होंगे समय एक ऐसी कुंजी है जो समय रहते समय पे ही सबको सही कर देती है। ठीक है, तो बस यही है कि जो समय अच्छा मिला है उसी को बेहतर बनाओ। ये मत सोचो कि नया समय आएगा तब उसमें हम अच्छा करेंगे। जो समय है इसी को अगर आप बेहतर बनाएंगे तो आप बहुत अच्छे और योग्य इंसान बन जाएंगे। और अगर ये सोचेंगे जब हमारा अच्छा समय आएगा तब हम स्टार्ट करेंगे तैयारी, तो अच्छा समय कभी नहीं आता। समय को ही अच्छा बनाना पड़ता है। आइए स्टार्ट करते हैं। ये प्रेक्टिस पेपर-17 हमें लग रहा है, हाँ प्रेक्टिस पेपर कौन सा है, 17 है। इससे पहले 16 तक का हो चुका है। हम उम्मीद करते हैं आप लोग प्रीवियस के 16 प्रैक्टिस सेट और 20 मॉडल पेपर देख चुके होंगे, 20 मॉडल पेपर देख चुके होंगे।
और इतना देखने से पहले आप क्या देख चुके होंगे, इतना देखने से पहले आप फाइनली और डाटा देख चुके होंगे। जैसे 20 मॉडल पेपर हुआ, 16 प्रैक्टिस सेट हो चुका है, 90 टेस्ट पेपर हो गया है, 90 टेस्ट पेपर हो गया है, उसे आप लोगों ने बहुत अच्छे से देखा होगा। और 90 टेस्ट पेपर के साथ साथ एक हज़ार पच्चीस, अच्छा एक हज़ार पच्चीस नहीं नहीं बाबू, एक सौ पच्चीस, वन ट्वेंटी फाइव, एक सौ पच्चीस प्लस जो है 10 के डोज हो चुके हैं, यानी लगभग 1300 क्वेश्चंस के आसपास हम लोगों ने 10 के डोज में देख रखा है। इसका रिवीजन चल रहा है 10 का डोज का, वो भी हम करवाते रहते हैं समय समय पे। तीन क्लासेस सुपर फास्ट रिवीजन की हो चुकी हैं, उन्हें आप लोग अवश्य देख लीजिएगा। कम समय में बेहतर तैयारी के लिए सुपर फास्ट रिवीजन लॉन्च किया गया है 10 के डोज का, उसे जरूर देखना है। सब कुछ आपका बेटर हो जाएगा। हमारा टारगेट एक ही है, जो भी भर्ती आए उसे फाइनली नस्ते नाबूद करना है। Trained graduate teacher art UP वाले में 148 पदों पे भर्ती है, मेन फोकस हमारा इस पे है। उसके साथ साथ केबीएस का भी भर्ती है। आप जानते हैं केबीएस केंद्रीय विद्यालय संगठन में टीजीटी आया था और tgtart में लगभग 40% लोगों ने अप्लाई किया है हमारे यहाँ से भी। दो सौ इक्यावन पदों पे भर्ती है, इसको भी नस्ते नाबूद कराना है। उसके लिए आज से दिन रात एक होगा, कोई डाउट्स नहीं होगा। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है, आपसे पूछ रहा है कि लंदन के सच्चा जाफरी नामक कलाकार द्वारा एक बनाई गई है दुनिया की सबसे बड़ी कैनवास पेंटिंग, और ये कैनवास पेंटिंग 23 मार्च 2021 को, 23 मार्च 2021 को एक नीलामी में कितने रुपए में बिकी? दुनिया की सबसे बड़ी कैनवास पेंटिंग है। 23 मार्च 2021 को कितने करोड़ में बिक जाएगी? 450 करोड़ का ऑप्शन है, 500 करोड़ का ऑप्शन है, 90 करोड़ का, 90 लाख का ऑप्शन है और जो है 1100 करोड़ का ऑप्शन है। आपको बताना है कि जो कैनवास पेंटिंग है किसकी, सच्चा जाफरी की, तो सच्चा जाफरी की ये पेंटिंग कितने करोड़ में बिक जाएगी? तो ना बहुत हायर ना बहुत लोएस्ट, आपको मिड वाला आंसर 450 करोड़ लगाना होगा। A is the right answer से बनाना होगा। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। प्रश्न संख्या 2 आपकी स्क्रीन पे है, पढ़िए और जवाब दीजिए। भीमबेटका में कौन सा चित्र है? दिया गया प्रागैतिहासिक चित्र है, जैन चित्र है, बौद्ध चित्र है या फिर ईसाई चित्र है? आप जानते हैं भीमबेटका जो गुफाएं होती हैं मित्रों, वहां पर प्रागैतिहासिक काल के डाटा दिखाई देंगे, तो प्रागैतिहासिक चित्र विद्यमान होगा। रही सही जवाब जो है ए के साथ आपको लगाना होगा। First is the right answer लगाना होगा। प्रश्न संख्या 3 की बात हो रही है। 3 नंबर क्वेश्चन, कंदरिया महादेव और जगदम्बा मंदिर स्थित हैं। जगदम्बा मंदिर हो या फिर कंदरिया महादेव मंदिर हो, खजुराहो में है, भोपाल में है, छतरपुर में है, फिर एलोरा में है। सही जवाब आपको देना है। कंदरिया महादेव मंदिर आपने बहुत अच्छे से याद किया होगा, खजुराहो खजुराहो खजुराहो, तो ऐसे जगदम्बा मंदिर भी खजुराहो में ही स्थित है। सही जवाब एक के साथ लगाइए मित्रों। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। 4 नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे ये रहा।
चार नंबर क्वेश्चन कह रहा है, किस काल के मानव ने सर्वप्रथम चित्रकला का प्रयोग किया? नाम दिया गया उत्तर पाषाण काल मानव, मध्य पाषाण काल मानव, वैदिक काल का या फिर आधुनिक काल का। आपको बताना है किस काल का मानव सबसे पहले चित्रकला का प्रयोग करता है, तो उस काल का मानव होगा उत्तर काल, यानी उत्तर पाषाण काल is the right answer, first is the right answer लगाओ। फिर बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। ईमानदारी के साथ मित्रों अपना प्रैक्टिस पेपर देना, कितने क्वेश्चंस आते हैं वही एग्जैक्ट कमेंट बॉक्स में छापना। प्रश्न संख्या पांच कह रहा घायल सुअर, घायल सुअर की गुफा चित्र कहाँ से प्राप्त हुआ? नाम दिया गया अमरनाथ से, मानिकपुर से, बेल्लारी से या फिर मिर्जापुर से। घायल सुअर का जो गुफा चित्र है मित्रों वो कहाँ से दिखाई देता है? तो आप अच्छे से देखेंगे तो मिर्जापुर यूपी सही जवाब बनेगा। First is the right answer नहीं, D is the right answer बनेगा। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन छह नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा, आपसे पूछ रहा है जिराफ गुफा का चित्रण मिलता है। नाम दिया गया आदमगढ़, पंचमुखी, भेलडरिया और लिखुनिया। आपको बताना जिराफ ग्रुप, जिराफ ग्रुप कहाँ पे चित्रित है? तो जिराफ ग्रुप की अगर बात आए मित्रों तो आपको आदमगढ़ आंसर्स लगाना होता है, first is the right answers बनाना होता है। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन सात नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा, पूछ रहा है भारतीय चित्रकला का जो प्रादुर्भाव है वो कहाँ हुआ है? नाम दिया गया चित्रकारी से हुआ, चित्रलिपि से हुआ, चित्र जो शिला चित्र है उससे हुआ या फिर भित्तीय चित्र हुआ। आपको होता है ना भारतीय चित्रकला का जो प्रादुर्भाव है वो कैसा हुआ है? तो आप जानते हैं यहाँ पे शिलाओं पे उत्कीर्ण चित्रकारी ज्यादा हुई है, तो शिलाओं से हुआ है, तो शिला चित्रों से हुआ है। सही जवाब आपको बी के साथ देना होगा, B is the right answer बनाना होगा। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आठ नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा। आठ नंबर क्वेश्चन कह रहा है कला का वह कौन सा तत्व है जिससे किसी चित्र में धरातल के गुण की अनुभूति होती है? तो कला का कौन सा तत्व वह है? रंग है, रूप है, पोत है, रेखा है। कला का कौन सा तत्व वह है जिससे धरातल के गुण के बारे में पता चल जाता है धरातल कैसा है? तो अगर धरातल का गुण पता करना है तो उसका पोत से पता चल जाएगा। सही जवाब बी के साथ लगाना। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। नौ नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे ये रहा। नौ नंबर क्वेश्चन कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा खनिज रंग नहीं है और नाम दिया गया गेरुआ, काजल, राम रंग और पेवड़ी। आपको बताना है कौन सा खनिज रंग नहीं है। तो काजल आप जानते हैं खनिज रंग नहीं होता है, एकदम प्योर प्राकृतिक रंग कहा जा सकता है काजल को। आप जानते होंगे जो घी के दिए या फिर जो तेल के दिए जलाए जाते हैं और उससे जो ऊपर कालिख निकलता है उससे जो है एकत्र करके बनाया जाता है काजल। तो सही जवाब सी के साथ बनता है, C is the right answer लगाओ। फिर बढ़ेंगे अगले क्वेश्चंस की तरफ। दस नंबर क्वेश्चन सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है अब तक के प्रश्नों का।
दुसाला ओढ़े योगी की मूर्ति कहाँ सुरक्षित है? नाम दिया गया राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली में रखी हुई है, राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली, रामपुर संग्रहालय उत्तर प्रदेश, पटना संग्रहालय बिहार और राष्ट्रीय संग्रहालय कराची। आपको बताना दुसाला ओढ़े योगी की मूर्ति कहाँ सुरक्षित है? दुसाला ओढ़े योगी की मूर्ति कहाँ सुरक्षित है? आपको सही जवाब राष्ट्रीय संग्रहालय कराची देना होगा। D is the right answer बनाना होगा। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चंस की तरफ मित्रों। अगला क्वेश्चन ग्यारह नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा, पूछ रहा है सर्वप्रथम उत्खनन कार्य किस स्थान पर हुआ? सर्वप्रथम उत्खनन कार्य किस स्थान पर हुआ? नाम दिया गया हड़प्पा में हुआ, मोहनजोदड़ो में हुआ, सिंधु में हुआ या फिर चन्हुदड़ो में हुआ। सही जवाब आपको देना है। उत्खनन का कार्य कहाँ पे सबसे पहले हुआ है? सही जवाब आपको हड़प्पा लगाना होगा, उन्नीस सौ इक्कीस लगाना होगा। First is the right answer बनाना होगा। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। आप जानते हैं कि जो ये प्रेक्टिस पेपर है ये सुबह दस बजे चलती थी, पर डे दस बजे जो है क्लास ये चलती थी। कुछ कारणवश बीच में एक दो क्लासेज मिस हो गई हैं। आज से ये पुनः सारी क्लासेज लगभग टाइम से हम प्रसारित करने का प्रयास करेंगे। तो उम्मीद करता हूं कि आप लोग अब फिर से अपनी तैयारी में मुख्य धारा में आ जाएंगे। बारह नंबर क्वेश्चन कह रहा है धातु निर्मित नर्तकी की मूर्ति कहाँ से प्राप्त हुई? नाम दिया गया हड़प्पा, मोहनजोदड़ो, रायगढ़ और बेल्लारी। आपको बताना डांसिंग गर्ल जो धातु वाली मिली है यानी कांसे वाली मिली है वो कहाँ से मिली है? तो मृतकों का टीला से पाया गया यानी मोहनजोदड़ो से पाया गया। सही जवाब आपको सी के साथ देना होगा मित्रों, C is the right answer लगाना। अगला प्रश्न तेरह नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा। सिंधु सभ्यता के जीवन में किस पशु का सर्वाधिक महत्व था? सिंधु काल में सबसे ज्यादा प्रसिद्ध पशु, सबसे ज्यादा जो है महत्व का पशु कौन सा था? गाय, बैल, कुत्ता, हाथी। तो सिंधु काल में जो लोग पूजते थे वो तो गाय थी, लेकिन जो मूल रूप से महत्व था, सबसे ज्यादा महत्व तो बैल का था, बैल का। सही जवाब सी के साथ देना होगा। सिंधु काल में ही लोग पीपल की पूजा करते थे और उसके साथ साथ पशुपति, पशुपति भगवान की पूजा खूब अच्छे से सिंधु काल के लोग किया करते थे। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। फोर्टीन नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे ये रहा। चौदह नंबर क्वेश्चन कह रहा है अर्जुन की तपस्या का दृश्य, अर्जुन की तपस्या का दृश्य उत्कीर्ण है सांची में, महाबलीपुरम में, भरहूत में या फिर कालसी में। आपको बताना अर्जुन तपस्या का दृश्य, अर्जुन तपस्या जो है तपस्या की मुद्रा में लीन है, ऐसा दृश्य महाबलीपुरम में है। सही जवाब सी के साथ बनेगा, C is the right answer लगाओ। फिर बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन पंद्रह नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा।
पूछा गया इनमें से कौन सा एक जंगलवादी यानी फॉस्टिव चित्रकार है? जंगलवादी चित्रकार माने हैं, मातिस हैं, मोने हैं या फिर मोन्द्रिया हैं। आपको बताना जंगलवादी कलाकार इसमें से कौन सा है और सही जवाब मातिस के साथ लोग लगाते हैं। Henri Matisse is the right answer, C is the right answer लगाना। फिर से बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ मित्रों। अगला क्वेश्चन सोलह नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा। सोलह नंबर क्वेश्चन कह रहा है, बोधगया में ज्ञान प्राप्ति के पश्चात भगवान बुद्ध ने अपना प्रथम पंच शिष्य, प्रथम पंच शिष्यों को धर्मोपदेश कहाँ दिया? तो पहला धर्मोपदेश वो जो है भगवान बुद्ध कहाँ देते हैं? सांची में, लुम्बिनी में, श्रावस्ती में या फिर सारनाथ में। आपको बताना है ज्ञान प्राप्ति के बाद मूल रूप से पहला उपदेश कहाँ देते हैं बुद्ध जी? तो सही जवाब सारनाथ बनता है, D is the right answer बनता है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन सत्रह नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा। सेवनटीन नंबर क्वेश्चन कह रहा है, सिंधु घाटी सभ्यता की जो मूर्ति है नृत्यरत किशोरी, ये किसके संग्रहालय में है? नाम दिया गया कि भारतीय संग्रहालय कोलकाता में है नृत्यरत किशोरी, नाम दिया गया लाहौर संग्रहालय लाहौर में है, राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली में है या फिर चेन्नई संग्रहालय चेन्नई में। जो सिंधु घाटी काल का डाटा है नृत्यरत किशोरी, वो मूल रूप से कहाँ आपको दिखाई देगी? तो उसके लिए सही जवाब राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र लगाइएगा, राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली लगाइएगा। C is the right answer बनाइएगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चंस की तरफ। अगला क्वेश्चन 18 नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा। 18 नंबर क्वेश्चन कह रहा है, भारत की सबसे प्राचीन मूर्तियां मिली हैं, सबसे प्राचीन मूर्तियां मोहनजोदड़ो और हड़प्पा के ध्वंस विशेष क्षेत्र से मिली हैं, मौर्य युग के राजगृह में मिली हैं, कुषाण युग में मथुरा से प्राप्त हुई या फिर कोई नहीं। भारत की सबसे प्राचीन बताना है, जो सबसे प्राचीन मूर्तियां हैं कहां से मिली हैं? तो जो सबसे प्राचीन मूर्ति है मित्रों वो मोहनजोदड़ो और हड़प्पा के ध्वंस वंश विशेष क्षेत्र से प्राप्त हुई हैं। सही जवाब ए के साथ देना होगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। 19 नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे ये रहा। आपसे पूछ रहा है एक मरे हुए सुअर को पकड़कर ले जाने का दृश्य कहां पर चित्रित किया गया है? एक मरे हुए सुअर को पकड़कर ले जाने का जो दृश्य है कहां चित्रित है? नाम दिया गया लखनदियारी में है, सुरहो घाट में है, पंचमढ़ी में है या फिर भीमबेटका में है। सही जवाब आपको देना है। मरे हुए सुअर को पकड़कर ले जाने का जो दृश्य दर्शाया जाता है मित्रों वो पेट्रोग्लिफ्स भीमबेटका सही जवाब बनेगा। D is the right answer होगा। फिर बढ़ेंगे अगले क्वेश्चंस की तरफ। आप जानते हैं 125 क्वेश्चंस का सेट होता है, इस क्रम में आप 20 नंबर क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं। कह रहा है मोहनजोदड़ो से प्राप्त कौन सी मूर्ति बहुत ज्यादा चर्चित है? नाम दिया गया भैंसा का दृश्य, वृषभ का दृश्य, तवांगी, नर्तकी युवती या फिर हाथी। आपको बताना जो मोहनजोदाड़ो से बहुत चर्चित मूर्ति प्राप्त हुई है वो सबसे फेमस कौन सी है? तो आप जानते हैं कि टेन पॉइंट कौन सी? 10.5 सेंटीमीटर वाली जो एक डांसिंग गर्ल प्राप्त हुई है वो सबसे ज़्यादा फेमस है। तो सही जवाब तवांगी नर्तकी युवती लगाना जो कांसा माध्यम में है, याद रखना कांसा माध्यम में। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। 21 नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है। 21 नंबर क्वेश्चन कह रहा है भूमि स्पर्श मुद्रा में पद्मासन एक साधक की मूर्ति कहाँ से प्राप्त हुई? नाम दिया गया हड़प्पा से, लोथल से, मोहनजोदड़ो से या फिर चन्हुदड़ो से। तो भूमि स्पर्श मुद्रा में पद्मासन का एक साधक मूर्ति कहाँ दर्शाया गया मित्रों? सही जवाब मूर्तियों के लिए मोहनजोदड़ो बना है। B is the right answer बना है। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। 22 नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे ये रहा। पूछा गया हड़प्पा सभ्यता के मकान बने थे, नाम दिया गया प्रस्तर से, ईंटों से, सीमेंट से या फिर काष्ठ से। आप जानते हैं हड़प्पा सभ्यता के काल में जो ईंट दिखाई देते थे, कहीं कहीं आपको वर्गाकार तो कहीं कहीं आपको कैसा ईंट दिखाई देता था, त्रिभुजाकार तो कहीं कहीं वक्राकार ईंट दिखाई दिए हैं। तो आपको सही जवाब ईंट लगाना होगा, C is the right answer बनाना होगा। हड़प्पा और मोहनजोदाड़ो उस काल के सबसे बढ़िया वाले शहरों की सूची में आते थे। C is the right answer बनाना। अगला क्वेश्चन तेईस नंबर आपकी स्क्रीन पे है। मिट्टी का बना हल का साक्ष्य कहाँ से मिला है? नाम हड़प्पा है, बनावली है, मोहनजोदड़ो है और कालीबंगा है। मिट्टी का बना हुआ जो हल है मित्रों वो मूल रूप से प्राप्त होता है हरियाणा के बनावली से। तो सही जवाब आपको सी के साथ देना होगा। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। 24 नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे ये रहा। 24 नंबर क्वेश्चन कह रहा है हड़प्पा संस्कृति का समूचा क्षेत्र है एक वृत्ताकार क्षेत्र है, टेढ़ी मेढ़ी बनावट है, वर्गाकार क्षेत्र है या फिर तिकोना क्षेत्र है। आप जानते हैं जो हड़प्पा संस्कृति है मित्रों उसका दृश्य इस टाइप से दिखाई देता है, तो कई जगह तिकोना और कई जगह त्रिभुजाकार लिखा मिलता है। कैसा? त्रिभुजाकार, त्रिभुजाकार कई जगह दिखाई देता है, कई जगह तिकोना दिखाई देता है। तो आपको सही जवाब डी के साथ लगाना होगा। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चंस की तरफ। 25 नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है। पूछ रहा है धर्मराज का स्तूप कहाँ स्थित है? धर्मराज का स्तूप कहाँ स्थित है? नाम सारनाथ का है, प्रयागराज का है, अयोध्या का है और कौशाम्बी का है। सही जवाब आपको देना है। धर्मराज का स्तूप की अगर बात करें मित्रों तो सही जवाब सारनाथ बनता है। First is the right answer होता है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चंस की तरफ। 26 नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है। पूछ रहा है वह कौन सा चित्रकार है जो ऐसा मानता है कि चित्रों में रंग हाथों से नहीं भरे जाते, अपितु रंग विधान मस्तिष्क की देन है। कौन सा चित्रकार कहता है चित्र में रंग हाथ से नहीं भरे जाते हैं?
रंग विधान मस्तिष्क की देन है। क्या लियोनार्डो दा विंची ने ऐसा कथन कहा, बोत्तिसेल्ली ने कहा, माइकल एंजेलो ने कहा या फिर राफेल महोदय का कथन है? आपको सही जवाब देना है किसका कथन ऐसा रहा है। तो याद रखना, रंग हाथों से नहीं भरे जाते, मस्तिष्क का विधान है माइकल एंजेलो के अकॉर्डिंग। सही जवाब बी के साथ लगाओ। बढ़ो अगले क्वेश्चन की तरफ। 27 नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे ये रहा। पूछ रहा है कहाँ की गुफा में मरणोसन राजकुमारी या फिर मरणोन्मुखी राजकुमारी चित्रित हैं। नाम दिया गया बाघ में है, अजंता में है, एलोरा में है या फिर बादामी में है। मरणासन राजकुमारी आप जानते हैं जहाँ पर तीस गुफाएं प्राप्त होंगी, महाराष्ट्र औरंगाबाद में स्थित होंगी। सही जवाब सी के साथ बनेगा। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन 28 नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा। 28 नंबर क्वेश्चन कह रहा है अजंता की सर्वप्रथम बनी प्रतिलिपियां कहाँ प्रदर्शित हुई? नाम दिया गया जहांगीर आर्ट गैलरी मुंबई में प्रदर्शित हुई, भारत कला भवन वाराणसी में प्रदर्शित हुई, क्रिस्टल पैलेस इंग्लैंड में हुई या फिर इनमें से कोई नहीं। अजंता की सबसे पहली बनी जो प्रतिलिपि है मित्रों वो प्रदर्शित होती है क्रिस्टल पैलेस, तो आपको सही जवाब इंग्लैंड के साथ देना होगा। C is the right answer लगाना होगा। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन 29 नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा। पूछा गया फोलिए बर्जेरर, फोलिए बर्जेरर का मदिरा गृह, फोलिए बर्जेरर का मदिरा गृह ये अठारह सौ बयासी की रचना है, किसका चित्र है? तो फोलिए बर्जेरर का मदिरागृह जो है मोनी ने बनाया, सोरा ने बनाया, माने ने बनाया या फिर पिसारो ने बनाया। सही जवाब आपको देना है। फोलिए बर्जेरा का जो मदिरागृह है मित्रों वो बनाया जाता है माने के द्वारा, तो आपको सही जवाब बी के साथ देना होगा। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। तीस नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे ये रहा। पूछा जा रहा है बाघ गुफा की खोज किसने और कब की? नाम दिया गया डेंजरफील्ड ने अठारह सौ अठारह में खोजा, जॉन स्मिथ ने अठारह सौ उन्नीस में खोजा, गोपीनाथ ने अठारह सौ इक्कीस में खोजा या फिर इनमें से कोई नहीं। बाघ गुफा की बात हो रही है, धार जनपद मध्य प्रदेश में स्थित है, नौ गुफाएं पाई जाती हैं, लगभग गुफाएं बिहार गुफाएं हैं। डेंजरफील्ड ने खोजा है, अठारह सौ अठारह का सन होगा, तो सही जवाब फर्स्ट के साथ बनेगा। A is the right answer लगाओ। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। थर्टी वन नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे ये रहा। जो इकतीस नंबर क्वेश्चन है मित्रों, लाल रंग के प्रकाश में कौन से रंग की वस्तु काली प्रतीत होती है? अगर लाल रंग का प्रकाश है तो हरे रंग में काली दिखाई देगी, कत्थई रंग में दिखाई देगी, नीले रंग में दिखाई देगी या फिर बैंगनी रंग की दिखाई देगी। तो लाल रंग के प्रकाश में कौन सी वस्तु काली प्रतीत होगी? तो अगर लाल रंग का प्रकाश है तो हरे रंग में लगाओ, तुरंत काली देखो। First is the right answer बनाओ। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। थर्टी टू नंबर क्वेश्चन कह रहा है किस छापाकार की मृत्यु 27 मार्च 2021 को हो गई। आपको बताना है रामकुमार, जय झरोटिया, फ्रांसिस न्यूटन सूजा या फिर गणेश मायने। 27 मार्च 2021 को अंतिम सांस लेने वाला कलाकार जय झरोटिया। सही जवाब आपको सी के साथ देना है। C is the right answers लगाओ। फिर बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। 33 नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है। पूछ रहा है एलिफेंटा गुफा की सीमाएं किससे घिरी हुई हैं? नाम है पहाड़ी से, समुद्र से, नदी से या फिर टापू से। एलिफेंटा गुफा जिसका पुराना नाम धारापुरी होता है, धारापुरी, ये धारापुरी किससे घिरी हुई हैं? किससे घिरी हुई है मित्रों? तो आप जानते हैं एलिफेंटा, एलिफेंटा समुद्र से घिरा हुआ है, बीच में टापू है। सही जवाब सी के साथ बनेगा, C is the right answer लगता है। एलिफेंटा समुद्र से घिरा हुआ है, जबकि पहाड़ी कौन सा है? तो भीमबेटका लगाना पड़ता है। भीम बेटका, भीमबेटका पहाड़ी होता है, याद रखना, बहुत सारे लोग उसे भी मानते हैं समुद्र। तो भीमबेटका पहाड़ी है और एलिफेंटा समुद्र से घिरी हुई है। सही जवाब सी के साथ बढ़ेंगे अगले क्वेश्चंस की तरफ। 34 नंबर क्वेश्चंस आपकी स्क्रीन पे ये रहा। चौंतीस नंबर क्वेश्चंस कह रहा है ग्रीक राजदूत मेगास्थनीज किसके दरबार में रहता था? नाम दिया गया अशोक, समुद्रगुप्त, चंद्रगुप्त मौर्य या फिर कुमारगुप्त। आपको बताना मेगास्थनीज किसके दरबार की शोभा रहा है? तो मेगास्थनीज जिसके दरबार में रहा उसका नाम चंद्रगुप्त मौर्य था। सही जवाब बी के साथ बन रहा है। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चंस की तरफ। 35 नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है। पूछ रहा है ग्वास, ग्वास रंगों की प्रकृति कैसी होती है? पारदर्शी, अपारदर्शी, अर्धपारदर्शी या फिर कोई नहीं। तो ग्वास रंग जो है मित्रों वो मूल रूप से अपारदर्शी होते हैं। तो सही जवाब सी के साथ बनता है। C is the right answer लगाना। अगला क्वेश्चन 136 नंबर नहीं 36 नंबर आपकी स्क्रीन पे पूछ रहा है असित कुमार हलधर और नंदलाल बोस ने किस वर्ष बाघ गुफा की प्रतिलिपि तैयार करते हैं? नाम है अठारह सौ अठारह, अठारह सौ पच-, सॉरी, उन्नीस सौ अठारह, उन्नीस सौ पच्चीस, उन्नीस सौ इक्कीस या फिर उन्नीस सौ चौबीस। हालदार और नंदलाल बोस किस सन में जाते हैं प्रतिलिपि तैयार करने, वो भी किसकी? बाघ की। तो वन नाइन टू वन याद रखना, B is the right answers बनाना। फिर बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। 37 नंबर क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है कि ऊर्ध्वमुखी त्रिभुज, ऊर्ध्वमुखी त्रिभुज किसका प्रतीक है? नाम है ऊपर को गति या लिंग का, दृढ़ता का, स्थूलता का या फिर गति का। ऊर्ध्वमुखी त्रिभुज किसका प्रतीक है मित्रों? तो सही जवाब बनता है ऊपर की गति या लिंग का। First is the right answer बनता है। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन 38 नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा। पूछ रहा है बदामी गुफा के चित्र किन मातों, किन मातों से संबंधित हैं? नाम दिया गया बौद्ध ब्राह्मण से, जैन ब्राह्मण से, वैष्णव ब्राह्मण से, सॉरी वैष्णव और बौद्ध से या फिर इनमें से कोई नहीं। बदामी गुफा की बात हो रही है। आप जानते हैं बदामी गुफा में कैसा दृश्य दिखाया जाता है।
बदामी गुफा में कैसा दृश्य दिखाया जाता है? तो सही जवाब जैन और ब्राह्मण बनता है। C is the right answer होता है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चंस की तरफ। अगला क्वेश्चन थर्टी नाइन नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा। आपसे पूछ रहा है, आपसे पूछ रहा है मूविंग फोकस, क्या मूविंग फोकस और जो है the living tradition perceptions of modern Indian art. तो मूविंग फोकस की बात हो या फिर the living tradition perception on Indian modern art जैसी पुस्तकों को किसने लिख दिया है? नाम है के जी सुब्रमण्यम ने लिखा मूविंग फोकस, ए मुरे ने लिखा, जॉन स्मिथ की रचना है या फिर इनमें से कोई नहीं। सही जवाब आपको चूज करना है। याद रखना मूविंग फोकस की अगर बात हो तो के जी सुब्रमण्यम के साथ आंसर शेयर करना। First is the right answer बनाना। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चंस की तरफ। चालीस नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे ये रहा। मेघ कन्याओं का अंकन कहाँ मिलता है? नाम है सिगरिया में, सित्तनवासल में, बदामी में या फिर इनमें से कोई नहीं। मेघ कन्या की अगर बात हो मित्रों तो आपको सही जवाब सिगरिया गुफा देना होगा। First is the right answer बनाना होगा। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चंस की तरफ। अगला क्वेश्चन 41 नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा। इकतालीस नंबर क्वेश्चन कह रहा है पेंटिंग एट बदामी पुस्तक के लेखक हैं। पेंटिंग एट बदामी की अगर बात हो, रॉबर्ट गिल हैं, स्टेला कैमरिस हैं, विंसेंट स्मिथ हैं या फिर आनंद कोटिस कुमार स्वामी हैं। पेंटिंग एट बदामी की अगर बात होती है तो सही जवाब स्टेला कैमरिस होगा। C is the right answer होगा। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चंस की तरफ। अगला क्वेश्चन 42 नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा। बयालीस नंबर क्वेश्चन कह रहा है सिगरिया की प्रतिलिपियां कहाँ सुरक्षित हैं? नाम दिया गया राष्ट्रीय संग्रहालय भारत में है, बोस्टन संग्रहालय अमेरिका में है, लिब्रो संग्रहालय पेरिस में है या फिर कोलंबो संग्रहालय श्रीलंका में है। आपको बताना है सिगरिया की प्रतिलिपियां कहाँ सुरक्षित हैं। सिगरिया की प्रतिलिपियों की अगर बात हो मित्रों तो याद रखना यही सिगरिया गुफा श्रीलंका में पाई जाएगी, तो इसकी प्रतिलिपियां भी कोलंबो संग्रहालय श्रीलंका में ही होंगी। सही जवाब डी के साथ देना होगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चंस की तरफ। 43 नंबर क्वेश्चंस आपकी स्क्रीन पे है। तैंतालीस नंबर क्वेश्चंस कह रहा है बैगनी रंग किसका पूरक है? नाम दिया गया लाल का, पीला का, नीला का, काला का। बैगनी रंग किसका पूरक रंग होता है मित्रों? तो आपको सही जवाब देना था और सही जवाब पीला रंग बनेगा। C is the right answer बनेगा। फिर बढ़ेंगे अगले क्वेश्चंस की तरफ। अगला क्वेश्चन 44 नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा।
आपसे पूछ रहा है चौवालीस नंबर क्वेश्चन कि मामल्लपुरम मामल्लपुरम और पन्ना मलाई के भित्ति चित्रण किस राजवंश के अधीन बने? नाम दिया गया मामल्लपुरम मौर्य वंश ने बनवाया, चालुक्य वंश ने बनवाया, गुप्त वंश का डाटा है या फिर पल्लव वंश का डाटा है। मामल्लपुरम और पन्ना मलाई की अगर बात होती है मित्रों तो सही जवाब पल्लव वंश बनता है, D is the right answer बनता है। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चंस की तरफ। अगला क्वेश्चन 45 नंबर आपकी स्क्रीन पे ये है, आपसे पूछ रहा है बाघ के चित्रों में कौन सा दृश्य बहुत संगीतमयी या रोचक है? नाम दिया गया बाघ गुफा में शोकाकुल नारी बहुत संगीतमयी है, स्त्री गायिकाओं का दल बहुत फेमस है, बादलों में आकृतियां बहुत अच्छी हैं या फिर हाथियों का जुलूस बहुत संगीतमयी दृश्य माना जाता है। तो आप याद रखना जब संगीतमयी शब्द है तो गायिकाओं का दल ही होगा। सही जवाब जो है बी के साथ बनेगा, B is the right answer लगाना होगा। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चंस की तरफ। 46 नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे ये रहा, आपसे पूछ रहा है एलिफेंटा गुफाएं जो महाराष्ट्र में हैं को लगभग डाटा डाट सदी में बनाया गया। नाम दिया गया पाँचवीं आठवीं शताब्दी में बनाया गया, पहली तीसरी शताब्दी में बनाया गया, आठवीं ग्यारहवीं शताब्दी में बना या फिर बारहवीं पंद्रहवीं शताब्दी में एलिफेंटा बन जाती है। एलिफेंटा की अगर बात हो तो पाँचवीं आठवीं शताब्दी याद रखना, first is the right answer बनाना। अगला क्वेश्चन 47 नंबर आपकी स्क्रीन पे रहा, पूछ रहा है पाल शैली का संरक्षक कौन था? नाम दिया गया चालुक्य शासक, शुंग शासक, पाल शासक या फिर हिंदू शासक। पाल शैली का जो संरक्षक रहा है मित्रों वो मूल रूप से कौन रहा? तो वो रहा है पाल शासक। सही जवाब जो है पाल शैली पाल शासक बनेगा, B is the right answer होगा। अगला क्वेश्चन 48 नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा। 48 नंबर क्वेश्चन आपसे कह रहा है जैन शैली को पश्चिम भारतीय शैली किस विद्वान ने कहा? जैन शैली को पश्चिम भारतीय शैली राय कृष्णदास ने कहा, ई बी हैबले ने कहा, आनंद कोटिश कुमार स्वामी ने कहा या फिर रविन्द्रनाथ टैगोर ने कहा। जैन शैली को पश्चिम भारतीय शैली कहकर के जो पुकारते हैं उन विद्वान का नाम है आनंद कोटिश कुमार स्वामी। तो आपको सही जवाब सी के साथ देना होगा। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन 49 नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा, डॉक्टर आनंद कोटिश कुमार स्वामी ने उन्नीस सौ चौबीस ईस्वी में कल्पसूत्र की एक प्रति कहाँ से प्राप्त की? आनंद कोटिश कुमार स्वामी उन्नीस सौ चौबीस में कल्पसूत्र की एक प्रति लाहौर संग्रहालय से प्राप्त करेंगे, कलकत्ता संग्रहालय से लाएंगे, बर्नेल संग्रहालय से पाएंगे या फिर भारत कला भवन वाराणसी से पाएंगे। तो आप जानते हैं आनंद कोटिश कुमार स्वामी की बात हो रही है और कल्पसूत्र की बात हो रही है, और कल्पसूत्र की बढ़िया वाली जो प्रति होगी वो बर्लिन संग्रहालय में 1924 में आनंद कोटिश कुमार स्वामी प्राप्त करते हैं। तो सही जवाब सी के साथ बनता है, C is the right answer. बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। 50 नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे ये रहा।
पूछ रहा है जैन लघु चित्रों का प्रमुख विषय क्या है? नाम दिया गया पशु पक्षी है, शासक है, तीर्थंकर और उनकी जीवनी है, या फिर भारत कला भवन वाराणसी है। जैन लघु चित्रों का जो प्रमुख विषय रहा है मित्रों, जो विषय रहा है उस विषय पे आपको सही लगाना होगा तीर्थंकर और उनकी जीवनी। तो सही जवाब सी के साथ बनेगा। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चंस की तरफ। अगला क्वेश्चन 51 आपकी स्क्रीन पे ये रहा। पूछ रहा है किन भारतीय चित्र शैलियों में मनुष्य के चेहरे का तीन चौथाई भाग चित्रित किया गया। कौन सी भारतीय शैली है जिसमें मनुष्य के चेहरे का तीन चौथाई, अगर चार भाग है तो उसमें से तीन भाग दर्शा दिया जाए, पाल शैली में, गोलेर शैली में, बीकानेर शैली में या फिर जैन शैली में। कहाँ पे ऐसा दृश्य दिखाया जाता है? तो जैन शैली में ऐसा दृश्य दिखाया जाता है। सही जवाब डी के साथ बन रहा है। D is the right answer लगाओ। फिर बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन बावन नंबर आपकी स्क्रीन पे रहा। जैन चित्र कागज पर कब बने? नाम दिया गया बारहवीं शताब्दी, चौदहवीं शताब्दी, तेरहवीं शताब्दी और पंद्रहवीं शताब्दी। जैन चित्र की बात हो रही है मित्रों, और पूछ रहा है कागज पर कब बने। और कागज की खोज आप जानते हैं, कई किताब चौदहवीं शताब्दी मानते हैं, कई किताब पंद्रहवीं शताब्दी मानते हैं। तो पहले चौदहवीं फिर पंद्रहवीं लगाना, और कई किताब तो सोलहवीं भी लगा देते हैं, लेकिन चौदहवीं पंद्रहवीं में आंसर बनता है। सही जवाब चौदहवीं शताब्दी लगाना। चीन में कागज की खोज होती है, ये तो आप सब जानते हैं। सही जवाब सी के साथ लगा लो। बढ़ो अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन 53 नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा। आपसे पूछ रहा है पाल शैली में बने चित्र बौद्ध धर्म के किस संप्रदाय से संबंधित हैं? नाम दिया गया हीनयान से हैं, स्वादवाद से हैं, महायान से हैं या फिर इनमें से कोई नहीं। जो पाल शैली के चित्र हैं बौद्ध धर्म वाले, वो मूल रूप से कौन से संप्रदाय से हैं? तो महायान संप्रदाय से हैं। सही जवाब आपको बी के साथ देना होगा। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। 54 नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे ये रहा। पूछ रहा है जैन शैली को अपभ्रंश शैली किस विद्वान ने कहा? नाम है आनंद कोटिश कुमार स्वामी ने कहा, राय कृष्ण दास ने कहा, फर्ग्यूसन ने कहा या फिर इनमें से सभी ने कहा। तो जैन शैली को अपभ्रंश शैली कह के जो पुकारते हैं वो सबसे पहले वाले जो विद्वान हैं उनका नाम राय कृष्णदास है। सही जवाब बी के साथ लगाओ। फिर बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। 55 नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है। पूछ रहा है अपभ्रंश या फिर जैन शैली का प्राचीनतम ग्रंथ कौन सा माना जाता है? नाम दिया गया अधोनियुक्ति वृत्ति, अंगसूत्र, निशीथ चूर्ण या फिर इनमें से कोई नहीं। तो अपभ्रंश शैली या फिर जैन शैली का जो सबसे पुराना वाला ग्रंथ माना जाता है अधोनियुक्ति वृत्ति माना जाता है। तो सही जवाब आपको पहले ए के साथ देना होगा। First is the right answer लगाना होगा।
बढ़ेंगे अगले क्वेश्चंस की तरफ। 56 नंबर क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है, कल्पसूत्र की सबसे उत्तम प्रति कहाँ से प्राप्त हुई? नाम है जौनपुर से, अहमदाबाद से, सहारनपुर से या फिर मुंबई से। कल्पसूत्र की सबसे बढ़िया वाली, सबसे उत्तम वाली जो प्रति है कहाँ से प्राप्त हुई? तो जौनपुर सही जवाब बनता है। सही जवाब ए के साथ लगाओ। फिर बढ़ते हैं अगले क्वेश्चंस की तरफ। अगला क्वेश्चन 57 नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा। 57 नंबर पूछ रहा है मित्रों, धीमान और वित्तपाल किस शैली के प्रमुख चित्रकार थे? नाम है गुजराती शैली, पाल शैली, अजंता शैली और गुलेर शैली। धीमान और वित्तपाल की अगर बात हो मित्रों तो आपको सही जवाब पाल शैली के साथ देना होगा। C is the right answer बनाना होगा। फिर बढ़ेंगे अगले क्वेश्चंस की तरफ। 58 नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे ये रहा। 58 नंबर पूछ रहा है, जौनपुर से प्राप्त स्वर्णाक्षरों वाली चौदह सौ सड़सठ ईस्वी की कल्पसूत्र की सबसे उत्तम वाली प्रति इस टाइम कहाँ सुरक्षित है? बड़ोदरा के नरसिंह जी के पालको ज्ञान मंदिर में, राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली में, अहमदाबाद के साराभाई मणिकलाल के संग्रहालय में या फिर इनमें से कोई नहीं। जो आप जानते हैं हुसैन शाह सरकी के काल का है कल्पसूत्र, जो जौनपुर वाला है, जो सबसे बढ़िया माना जाता है, वो पालको ज्ञान मंदिर में है। तो आपको सही जवाब बड़ोदरा नरसिंह जी के पालको ज्ञान मंदिर लगाना होगा। First is the right answer बनाना होगा। फिर बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन 59 नंबर आपकी स्क्रीन पे है। पूछ रहा है कोलाज माध्यम का प्रयोग किसके द्वारा किया गया? नाम है सेंजा और वान गॉग किए हैं, मोने और माने किए हैं, रूबेंस और ब्रूगेल किए हैं या फिर पिकासो और ब्राक किए हैं। कोलाज माध्यम का सबसे पहला प्रयोग जो है कहाँ? तो सही जवाब पिकासो और ब्राक लगाना। D is the right answer बनाना। फिर बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन 60 नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा। पूछ रहा है नंदलाल बोस की चित्रण शैली की विशेषता क्या है? नाम दिया गया रूप बढ़िया है, छाया प्रकाश बढ़िया है, रेखांकन बढ़िया है या फिर यथार्थता बढ़िया है। नंदलाल बोस की चित्रण शैली की विशेषता क्या है? तो नंदलाल बोस की चित्रण शैली की जो विशेषता है मित्रों रेखांकन है। सही जवाब बी के साथ बनेगा, B is the right answer बनेगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन 61 नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा। पूछा गया गीत गोविंद के चित्र किस शैली के हैं? नाम है अपभ्रंश शैली, जैन शैली, गुजरात शैली या फिर पश्चिम भारतीय शैली। गीत गोविंद के जो चित्र हैं कौन सी शैली के हैं? सही जवाब अपभ्रंश शैली बनेगा। First is the right answer होगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन 62 नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा। पूछ रहा है ढोला मारू, ढोला मारू विषयक चित्र किससे संबंधित हैं? नाम है जयपुर शैली, मेवाड़ शैली, किशनगढ़ शैली या फिर मालवा शैली। ढोला मारू विषयक चित्र जो है मूल रूप से किससे संबंधित है मित्रों? तो सही जवाब मेवाड़ शैली के साथ बनेगा। C is the right answer हो जाएगा। फिर बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन 63 नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा।
तिरसठ नंबर क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है, किशनगढ़ शैली का प्रसिद्ध चित्रकार कौन था? नाम है निहाल चंद, गोवर्धन दास, मंसूर और दसवंत। आपको बताना है किशनगढ़ शैली का बढ़िया वाला चित्रकार कौन रहा है, तो सही जवाब निहाल चंद्र के साथ देना, A is the right answer बनाना। फिर बढ़ते हैं अगले क्वेश्चंस की तरफ। अगला क्वेश्चन 64 नंबर आपकी स्क्रीन पे ये है, आपसे पूछ रहा है राजस्थानी चित्रकला का आरंभिक स्वरूप किस शैली से प्रभावित था? नाम है पहाड़ी शैली, मुगल शैली, दक्कनी शैली या फिर अपभ्रंश शैली। राजस्थानी चित्रकला का जो आरंभिक स्वरूप होता है मित्रों, वो कौन सी शैली से प्रभावित है? तो वो अपभ्रंश शैली से प्रभावित है। सही जवाब आपको डी के साथ देना होगा, D is the right answer लगाओ। फिर बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन 65 नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा। 65 नंबर क्वेश्चन कह रहा है राजपूत पेंटिंग नामक पुस्तक के लेखक कौन है? नाम दिया गया एम एस रंधावा हैं, पर्सी ब्राउन है, आनंद कोडिश कुमार स्वामी या फिर स्टेला कैमरेस हैं। राजपूत पेंटिंग 1916 में लिखी जाती है, ये सन खूब पूछा जाता है। और इसके जो लेखक हैं मित्रों वो श्रीलंका के आनंद कोडिश कुमार स्वामी। सही जवाब बनेंगे, B is the right answer लगाओ। फिर बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। छियासठ नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे ये रहा। 66 नंबर क्वेश्चन कह रहा है यूरोपीय फ्रेस्को चित्रों की तकनीकी का प्रभाव भारत के किस शैली पर पड़ा? नाम दिया गया बंगाल शैली, मुगल शैली, जयपुर फ्रेस्को शैली या फिर पाल शैली। यूरोपीय फ्रेस्को चित्रों की जो तकनीकी का प्रभाव है भारत की कौन सी शैली पे ज़्यादा हावी रहा? तो जयपुर फ्रेस्को पे ज़्यादा हावी रहा। सही जवाब आपको जयपुर फ्रेस्को देना होगा, B is the right answer लगाना होगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चंस की तरफ। अगला क्वेश्चन 67 नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा, Italian fresco painting. Italian fresco painting की तकनीकी किसके समान है? नाम दिया गया अजंता भित्ति चित्रण के समान है, बाघ चित्र के समान है, जयपुरी फ्रेस्को के समान है या फिर पहाड़ी चित्रों के समान है। इटालियन फ्रेस्को जो तकनीकी है मित्रों वो मूल रूप से जयपुरी फ्रेस्को के समान है। तो आपको सही जवाब बी के साथ देना होगा, B is the right answer लगाना। फिर बढ़ते हैं अगले क्वेश्चंस की तरफ। 68 नंबर क्वेश्चंस आपकी स्क्रीन पे ये रहा। पूछा गया राजस्थानी शैली के लघु चित्र किस पर बनाए जाते हैं? राजस्थानी शैली के जो छोटे चित्र हैं किस पर बनाए गए? बॉन्ड पेपर पे, कैनवास पे, वसली पर या फिर इनमें से कोई नहीं। आपको आंसर्स देना है राजस्थान शैली के लघु चित्र किस पे बनाए जाते हैं? तो जो छोटे चित्र हैं राजस्थान शैली के वो वसली पर बनाए जाते हैं। सही जवाब बी के साथ लगाओ। फिर बढ़ते हैं अगले क्वेश्चंस की तरफ। 69 नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे ये रहा।
आपसे पूछ रहा है कोटा शैली के विषयों में सर्वोत्कृष्ट विषय क्या है? सर्वोत्कृष्ट विषय रागमाला है, पशु है, नायिका है या फिर प्रतिकृति है। तो कोटा शैली की जो सबसे बढ़िया वाली विषय मानी जाती है मित्रों, वो पशु चित्रण माना जाता है। सही जवाब इसी के साथ बढ़ेंगे अगले क्वेश्चंस की तरफ। अगला क्वेश्चन सत्तर नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा। पूछ रहा है राजस्थानी चित्रों के पसंदीदा विषय क्या थे? नाम है राम सीता, अप्सराएं, राधा कृष्ण या फिर रावण मंदोदरी। आप जानते हैं राजस्थानी चित्रों की जो सबसे बढ़िया वाली विषय शैली माना जाता है वो राधा और कृष्ण माना जाता है। तो सही जवाब बी के साथ बनेगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन 71 नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा। पूछ रहा है हाथी दांत की पटरियों का चित्रण किस शैली का है? <clears throat> नाम है पाल शैली का है, अलवर शैली का है, जैन शैली का है या फिर अजंता शैली का है। हाथी दांत की पटरियों पर जो चित्रण किया गया मित्रों, वह मूल रूप से अलवर शैली में किया गया है। तो सही जवाब अलवर राजस्थान वाली शैली लगाओ। C is the right answer बनाओ। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चंस की तरफ। 72 नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा। किस शैली में ऊखल बंधन चित्रित किया गया? नाम दिया गया कांगड़ा में, बसोहली में, मेवाड़ में या फिर जयपुर में। तो ऊखल बंधन का जो चित्रण है मित्रों, वह मूल रूप से बसोहली शैली में किया गया। सही जवाब सी के साथ देना होगा। C is the right answer बनाना होगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन 73 नंबर आपकी स्क्रीन पे ये है। चौर पंचाशिका का उत्कृष्ट चित्रण किस शैली में हुआ? नाम है राजस्थानी शैली, पाल शैली, जैन शैली या फिर तंजौर शैली। चौर पंचाशिका का जो उत्कृष्ट चौर पंचाशिका का उत्कृष्ट चित्रण किस शैली में हुआ है? नाम दिया गया राजस्थानी शैली, पाल शैली, जैन शैली और तंजौर शैली। आपको सही जवाब देना है चौर पंचाशिका के लिए। आप जानते हैं जो चौर पंचाशिका है उसका सबसे बढ़िया वाला जो चित्रण है वो मूल रूप से राजस्थान शैली की विशेषता है। तो सही जवाब ए के साथ देना होगा। First is the right answer लगाना। फिर बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन 74 नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा। अलग अलग राजस्थानी चित्रों की पहचान का उत्तम साधन है। नाम दिया गया कुर्ता, आंख, पगड़ी, आभूषण। अगर आपको राजस्थान शैली के सभी चित्र दे दिए जाएं, उसमें से पहचान करने को कहा जाए तो आप किसे देख करके पहचान कर सकते हैं? तो वहाँ पे आंखें देख करके आप पहचान सकते हैं। कहीं परली वाली आंखें हैं, कहीं जो है परवल वाली आंखें हैं, कहीं तीख नोचदार आंखें हैं, कहीं छोटी आंखें हैं, कई टाइप का दर्शाया गया। तो आंखों को देखने के बाद ही आप वहाँ का चित्रण कर सकते हैं अलग अलग। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चंस की तरफ। 75 नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे रहा। पूछा गया राग रागनियों का अंकन किस शैली में सर्वाधिक हुआ है? नाम दिया गया पाल शैली, कांगड़ा शैली, राजस्थानी शैली या फिर मुगल शैली। राग रागनी का जो अंकन है कौन सी शैली में सबसे ज़्यादा हुआ है? तो सही जवाब जो बन रहा है मित्रों वो बन रहा है राजस्थान शैली। सही जवाब बी के साथ होगा। B is the right answer लगाना। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन 76 नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा। पूछा गया संगीत से संबंधित चित्रों को क्या कहते हैं? नाम दिया गया लघु चित्र, शबीह, पिछवाई या फिर रागमाला। संगीत से संबंधित चित्रों को क्या कहा जाता है? तो संगीत से संबंधित चित्र रागमाला कहलाते हैं। सही जवाब आपको डी के साथ देना होगा। D is the right answer लगाना। फिर बढ़ेंगे अगले क्वेश्चंस की तरफ। अगला क्वेश्चन सतहत्तर नंबर आपकी स्क्रीन पे रहा। बूंदी शैली का उत्कृष्ट या फिर उत्कर्ष किसके समय हुआ? तो बूंदी शैली किसके समय में आती है? राव छतर सिंह के समय में सबसे चरमोत्कर्ष पे पहुंचेगी, राव उम्मेद सिंह के समय में पहुंचेगी, सवाई जय सिंह के समय में पहुंचेगी या फिर सवाई जय सिंह द्वितीय के समय में पहुंचेगी। बूंदी शैली की अगर बात हो तो उत्कर्ष यानी शीर्षकाल, और शीर्षकाल पहुंचेगी राव उम्मेद के समय। तो सही जवाब सी के साथ लगेगा। C is the right answer बनाना। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन 78 नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा। बूंदी चित्र शैली के रंग योजना है। नाम दिया गया धूमिल है, हल्की रंग योजना है, चटकोली है या फिर गहरी है। बूंदी चित्र शैली की जो रंग योजना है मित्रों वो कैसी है? तो सही जवाब चटकोली बनेगा। B is the right answer बनेगा। सही जवाब बी के साथ लगाओ। फिर बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन 79 नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा। पूछ रहा है किशनगढ़ के लघु चित्र शैली की जो स्थापना करने वाले शासक थे वो कौन थे? राजा किशन सिंह, मानसिंह तोमर, सवाई जय सिंह या फिर सावंत सिंह। आपको बताना है किशनगढ़ के लघु चित्र शैली की जो स्थापना करने वाले शासक हैं उनका नाम क्या है? तो उनका नाम सावंत सिंह है। सही जवाब डी के साथ देना। जो छोटी छोटी शैलियां हैं लघु चित्रण शैलियां, उसको स्थापित करने का काम सावंत सिंह का बढ़िया रहा। तो सही जवाब डी के साथ। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन 80 नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा। पूछा गया कोटा बूंदी शैली किस शैली को स्वतंत्र शाखा में आती है? तो कोटा और बूंदी शैली हड़ौद शैली की शाखा है, नाथद्वारा शैली की शाखा है, उदयपुर शैली की शाखा या फिर जयपुर शैली की शाखा है। आपको सही जवाब देना है। तो आप जानते हैं कोटा और बूंदी दोनों शैलियाँ हड़ौद शैली के अंतर्गत आती हैं। तो सही जवाब ए के साथ देना। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन 81 नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा। पूछा गया कौन सा शहर ब्लू पोट्री के लिए प्रसिद्ध है? नाम है दिल्ली, जयपुर, लखनऊ, अहमदाबाद। आपको बताना है ब्लू पोट्री के लिए फेमस शहर कौन सा? तो सही जवाब जयपुर के साथ लगाना। C is the right answer बनाना। फिर बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन 82 नंबर आपकी स्क्रीन पे रहा। पूछा गया मुंबई में पंडित भीमसेन जोशी के गायन पर किसकी पेंटिंग थी? नाम दिया गया एफ हुसैन, राम कुमार, के एस कुलकर्णी, सैयद हैदर रजा। मुंबई में पंडित भीमसेन जोशी के गायन पर किसने पेंटिंग की? तो भीमसेन जोशी जो गाते थे उस पर जो पेंटिंग करने का काम रहा मकबूल फिदा हुसैन का रहा। सही जवाब ए के साथ बना। A is the right answer लगाओ। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन 83 नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा।
पूछ रहा है कछवाहा शैली को किस नाम से जाना जाता है? नाम दिया गया जयपुर शैली, जोधपुर शैली, गुजरात शैली या फिर बीकानेर शैली। कछवाहा शैली को किस नाम से जाना जाता है? तो जो कछवाहा शैली रही मित्रों, उसको मूल रूप से जयपुर शैली के नाम से जाना गया। सही जवाब ए के साथ देना है। First is the right answer लगाना। अगला क्वेश्चन 84 नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा। चौरासी नंबर क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है मित्रों कि जयपुर में किस शासक ने बिहारी सतसई का चित्रण करवाया? नाम है सवाई जय सिंह ने करवाया बिहारी सतसई का चित्रण, राम सिंह ने करवाया, ईश्वरी सिंह ने करवाया या फिर सवाई प्रताप सिंह ने करवाया बिहारी सतसई का चित्रण। अगर चित्रण की बात हो तो जय सिंह का नाम बढ़िया से लीजिएगा। सही जवाब सवाई जय सिंह बनेंगे। First is the right answer होगा। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। 85 नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे ये रहा। पूछ रहा है किसके काल में जयपुर शैली को यूरोपीय छाया प्रकाश का प्रभाव बढ़ा? नाम है सवाई राम सिंह के समय में बढ़ा, सवाई जय सिंह के समय में बढ़ा, सवाई माधव सिंह या फिर सवाई प्रताप सिंह। किसके काल में जयपुर शैली पर यूरोपीय छाया प्रकाश का प्रभाव बढ़ जाता है? तो यूरोपीय प्रकाश जो है राम सिंह के समय में ही बढ़ता है। सही जवाब फर्स्ट के साथ आएगा, A is the right answer होगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। 86 नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे ये रहा। पूछा गया निम्नलिखित में से किस राजस्थानी स्कूल में विशाल मूर्तियों को चित्रित कराया गया? नाम दिया गया किशनगढ़ में, मेवाड़ में, उदयपुर में या फिर जयपुर में। राजस्थानी से स्कूल में मूर्तियों का चित्रण बढ़िया से करवाया गया तो सही जवाब किशनगढ़ बनेगा। किशनगढ़ की एक डाटा बहुत फेमस है, बनी ठनी, बनी और ठनी खूब पूछा जाता है, ठनी। ठीक है, बढ़ते हैं अगले क्वेश्चंस की तरफ। अगला क्वेश्चन 87 नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा। आपसे पूछ रहा है मित्रों, निम्नलिखित में से कौन सी श्रृंखला भारतीय संगीत के पारिवारिक रूपों के पीछे की मनोदशा और भावनाओं की पृष्ठभूमि पर लिखी गई? नाम है चौर पंचाशिका, रागमाला, रसमंजरी और सप्तस्वरा। सही जवाब आपको देना है। सही जवाब की अगर बात करते हैं तो रागमाला सही जवाब होगा। C is the right answer लगाना। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। 88 नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे ये रहा। आपसे पूछ रहा है मध्य भारत की उस प्रभावशाली कला केंद्रों की पहचान कीजिए जहां निमामत खाना, क्या निमातनामा, निमातनामा यानी व्यंजनों की पुस्तक है, उसको मूल रूप से चित्रित किया गया। तो निमातनामा मांडू में चित्रित है, गुजरात में है, जौनपुर में है या फिर उदयपुर में है। निमातनामा की अगर बात हो मित्रों तो सही जवाब मांडू लगाना होता है। निमातनामा का जो चित्रण है वो मूल रूप से मांडू वाले बेल्ट में है, तो सही जवाब फर्स्ट के साथ लगाना होगा। A is the right answer बनाना होगा। फिर बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन 89 नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा। आपसे पूछ रहा है साहबदीन निम्नलिखित में से किस घराने के लिए लोकप्रिय कलाकार थे? नाम है गढ़वाल घराना, बीकानेर घराना, बसोहली घराना या फिर मेवाड़ घराना। कौन से घराने के लिए लोकप्रिय कलाकार हैं? तो सही जवाब मित्रों मेवाड़ घराना देना होगा। कौन सा? साहबदीन के लिए मेवाड़ घराना। D is the right answer.
बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन नब्बे नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा। नब्बे नंबर क्वेश्चन कह रहा है, मुगल चित्रकला किन दो शैलियों के सम्मिश्रण से प्रारंभ हुई? नाम दिया गया फारसी और हिंदू, चीनी और हिंदू, हिंदू और ईरानी, या फिर इनमें से कोई नहीं। मुगल चित्रकला किन दो शैलियों के सम्मिश्रण से प्रारंभ होती है? तो सही जवाब हिंदू और ईरानी बनता है। C is the right answer बनता है। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन 91 नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा। इक्यानबे नंबर क्वेश्चन कह रहा है, किसे रंगीन खड़िया से चित्रण करना अधिक पसंद था? रंगीन खड़िया से कौन चित्रण कर लेता था? पिकासो, एदगार देंगा, वानगो या फिर पाल सेजान। तो रंगीन खड़िया से बढ़िया चित्रण जो है एदगार देंगा करते थे। सही जवाब सी के साथ बनेगा। C is the right answer लगाओ। फिर बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन 92 नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा। पूछा गया शेख फूल सूफी संत, शेख फूल सूफी संत किसने चित्रित किया? नाम है मंसूर ने, बिशनदास ने, अकारिजा ने या फिर मनोहर ने। शेख फूल सूफी संत की अगर बात हो तो किसने चित्रण किया है? सही जवाब बनेगा बिशनदास ने चित्रित किया। सही जवाब सी के साथ। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। 93 नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे ये रहा। पूछा गया मीर सैयद अली किसके दरबार का मुख्य चित्रकार था? नाम दिया गया हुमायूं के दरबार का, जहांगीर के दरबार का, शाहजहां के दरबार का या फिर अकबर के दरबार का। मीर सैयद अली किसके दरबार का मुख्य चित्रकार था? तो नाम आता है अगर मीर सैयद अली तो सही जवाब आपको अकबर लगाना होता है, अकबर। लेकिन जब मीर सैयद अली की बात हो तो पहले हुमायूं लगाना, पहले हुमायूं लगाना फिर अकबर लगाना। ज़्यादा प्रसिद्धि तो मीर सैयद अली जो है अकबर के काल में पाएगा, क्योंकि आप जानते हैं हुमायूं इसका अकबर का पिता होता है, बहुत कम ही दिन होता है। हुमायूं के साथ ही मीर सैयद अली और ख्वाजा अबू समद सिराजी ये दो चित्रकार साथ आते हैं। ख्वाजा अबू समद सिराजी और मीर सैयद अली आते हैं। लेकिन अगर मुख्य चित्रकार, दरबार का मुख्य चित्रकार था तब अकबर इसे मुख्य चित्रकार बनाता है, इसलिए आंसर अकबर हो जाए। अगर ये पूछे कि मीर सैयद अली किसके दरबार का चित्रकार था तब हुमायूं लगाना होता है। मीर सैयद अली और ख्वाजा अबू समद सिराजी ये दो चित्रकार जो है हुमायूं के काल के। लेकिन जब ये पूछे मुख्य चित्रकार किसका रहा तब आपको आंसर अकबर देना होता है। ठीक है, दोनों में कंफ्यूजन समझ में आ गया। अब निकाल देना आराम से। अगर मुख्य पूछे अकबर लगाना, नहीं तो मीर सैयद अली किसके दरबार के, तो हुमायूं लगा लेना। ठीक है, चलो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन 94 नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा। आपसे पूछ रहा है मित्रों कि मकड़ी का जाला किसकी पेंटिंग है? नाम है राम कुमार, सैयद हैदर रजा, मकबूल फिदा हुसैन या फिर जहांगीर साबरावाला। आपको सही जवाब देना है मकड़ी का जाला। मकड़ी का जाला के लिए जो जिम्मेदार नाम होता है वो नीली रात वाले हैं, मकबूल फिदा हुसैन। तो सही जवाब बी के साथ देना होगा। B is the right answers लगाओ। फिर बढ़ते हैं अगले क्वेश्चंस की तरफ। 95 नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे ये रहा।
पूछा जा रहा है जहांगीर कालीन भारतीय सुंदरी चित्र किस संग्रहालय में है? भारतीय सुंदरी चित्र जो है भारत संग्रहालय प्रयागराज में है, भारत भवन भोपाल में है, भारत कला भवन वाराणसी में है या फिर राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली में है। भारतीय सुंदरी का चित्रण जो है मूल रूप से किस संग्रहालय में है? तो भारत कला भवन वाराणसी में है। सही जवाब सी के साथ बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। 96 नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे ये रहा। आपसे पूछा गया किस मिनिएचर में बॉर्डर का प्रयोग किया गया? नाम दिया गया पहाड़ी में, गढ़वाली में, राजस्थानी में या फिर मुगल में। तो बॉर्डर का प्रयोग कहाँ बढ़िया से किया गया? मुगल में किया गया। सही जवाब डी के साथ बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। 97 नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे ये रहा। लाल पुष्प, लाल पुष्प का चित्रण किसने किया? नाम है गोवर्धन ने, अब्दुल हसन ने, विशन दास ने या फिर मंसूर ने। लाल पुष्प का चित्रण किसने किया है? तो सही जवाब जो बनता है मित्रों वो बनता है उस्ताद मंसूर। लाल पशु या फिर बाज पक्षी, कौन सा बाज पक्षी या फिर टर्की का मोर मोरनी, बहुत सारे रचनाएं हैं मंसूर के द्वारा, लेकिन ये सब इंपॉर्टेंट हैं। तो सही जवाब डी के साथ देना। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन 98 नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा। अठानबे नंबर क्वेश्चन कह रहा है अकबर के समय में चित्रकारों की सर्वाधिक संख्या थी। हिंदू चित्रकार ज़्यादा थे, भारतीय मुसलमान चित्रकार ज़्यादा थे, फारसी चित्रकार ज़्यादा थे या फिर इनमें से कोई नहीं। तो अकबर के काल में जो ज़्यादा चित्रकार थे वो हिंदू चित्रकार थे। तो सही जवाब फर्स्ट के साथ देना होगा, इज़ द राइट आंसर लगाना। अगला क्वेश्चन 99 नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा। आपसे पूछा गया किस शासक ने कबूतर के पंख कटवा के चित्रकारी चित्र बनवाया? नाम है अकबर, जहांगीर, हुमायूं, औरंगजेब। तो मूल रूप से ऐसा कारनामा हुमायूं ने करवाया है। यात्रा के दौरान बैठा आके पास इसके एक कबूतर, कबूतर को पकड़वा लिया, फिर उसके पंख कटवा दिए, उसके बाद उसकी चित्रकारी करवाई, फिर उसे छोड़ दिया। अब सोचो बिना पंख का कबूतर कहाँ गया होगा, राम जाने, लेकिन हुमायूं का शौक था भाई, उसकी चित्रकारी हुई। सही जवाब बी के साथ लगाओ। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चंस की तरफ। सौ नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे ये रहा। आपसे पूछ रहा है <clears throat> स्याह कलम की शुरुआत किस शासक के समय हुई है? नाम है बाबर, जहांगीर, औरंगजेब और शाहजहां। स्याह कलम की जो शुरुआत है मित्रों मूल रूप से शाहजहां के समय बढ़िया हुई। तो सही जवाब डी के साथ लगाओ। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चंस की तरफ। अगला क्वेश्चन 101 नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा। पूछा जा रहा है स्याह कलम, स्याह कलम में चित्रकारी की जाती है, यह प्रविधा है काले रंग से चित्र बनाना, काली तूलिका से चित्र बनाना, चित्र की काली पट्टियों से सीमांकन करना या फिर काले कागज पर चित्र बनाना। तो स्याह कलम की जो चित्रकारी है मित्रों कौन सी प्रविधा है? तो सही जवाब बनेगा काले रंग से चित्र बनाना, काले रंग से चित्र बनाना स्याह कलम।
बढ़ेंगे अगले क्वेश्चंस की तरफ। अगला क्वेश्चन 102 नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा। 102 नंबर क्वेश्चंस कह रहा है, शाहजहां के समय लघु चित्रों अधिक चित्रित हैं, युद्ध चित्र, रंगमहल, शिकार दृश्य या फिर धार्मिक विषय। शाहजहां के समय जो लघु चित्रों में सर्वाधिक चित्र हैं वो कैसे दिखाई देते हैं? तो रंगमहल के चित्र ज़्यादा दिखाई देते हैं। सही जवाब रंगमहल लगाना, क्योंकि यह स्थापत्य कला का नमूना ज़्यादा पेश किया, इसीलिए स्थापत्य कला का स्वर्णकाल होता है। तो वहाँ पे महलों की संख्या ज़्यादा बनवाई, महल हों या फिर मूल रूप से मकबरे हों, इन सबको खूब बनवाया, तो रंग महल ज़्यादा बढ़िया से चित्रित करवाया। सही जवाब सी के साथ बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन एक सौ तीन नंबर पूछ रहा है, किस मुगल शासक को मुरक्का यानी एल्बम बनवाने का शौक था? हुमायूं को, जहांगीर को, अकबर को या फिर शाहजहां को? तो मुरक्का बनवाने का जो ज़्यादा शौक था, जिसके काल में चित्रकला स्वर्ण काल पे होती है, तो वह है जहांगीर। सही जवाब सी के साथ। चालीस मुरक्का, चालीस चित्रों का एक मुरक्का अपनी बेगम को कौन देता है? तो दारा शिकोह देते हैं, जो औरंगजेब के भाई थे, याद रखना। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन 104 नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा। 104 नंबर क्वेश्चन कह रहा है, मुगल काल का सर्वश्रेष्ठ छवि चित्रकार कौन रहा? छवि चित्रकार बसावन, मंसूर, अबुल हसन, बिशनदास। छवि चित्रकार कौन ज़्यादा बढ़िया रहा है? तो सही जवाब बिशनदास के साथ बनेगा। D is the right answer बनेगा। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। 105 नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे ये है, विलासिता के चित्र किसके समय में अधिक बनने आरंभ हुए? नाम है अकबर के समय, शाहजहां के समय, जहांगीर के समय या फिर फर्रुखसियार के समय। तो विलासिता के ज़्यादातर जो चित्र हैं मित्रों वो मूल रूप से फर्रुखसियार के समय बनते हैं। D is the right answer बनता है। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन 106 नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा, प्रभाववादी दल, प्रभाववादी दल में सम्मिलित होने वाली पहली महिला कौन थी? नाम दिया गया मेरी कैसेट है, बर्थ मारिशा है, फ्रेंडा कोहले हैं या फिर इनमें से कोई नहीं। तो प्रभाववादी दल में सम्मिलित होने वाली पहली महिला कौन? तो सही जवाब आपको बर्थ मरीचा लगाना होता है। C is the right answer बनाना होता है। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन 107 नंबर आपकी स्क्रीन पे रहा, मुगल कालीन आकृतियों में प्रधानता है। नाम दिया गया सवा चश्म चेहरे की, डेढ़ चश्म चेहरे की, पौने दो चश्म चेहरे की या फिर एक चश्म चेहरे की। तो मुगल कालीन जो आकृतियां हैं उसमें सबसे ज़्यादा जो खासियत दिया गया एक चश्म चेहरे पे दिया गया सबसे ज़्यादा। तो सही जवाब प्रधानता है एक चश्म चेहरे की। D is the right answers. बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। 108 नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे रहा, पूछा गया किसने पांथेर पांचाली, पांथेर पांचाली और हिना फिल्मों के लिए चित्रण बनाए। नाम है जी स्वामीनाथन ने हिना के लिए चित्र बनाए, तैयब मेहता ने बनाए, एम एफ हुसैन ने बनाए या फिर राम कुमार ने बनाए। तो सही जवाब बनेगा मकबूल फिदा हुसैन ने बनाए। B is the right answer. बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन 109 नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा। 109 नंबर क्वेश्चन, मुर्गी के साथ संथाल महिला, मुर्गी के साथ संथाल महिला किस कलाकार का चित्र है? नाम दिया गया रविन्द्रनाथ टैगोर का है, सामनी रंजन राय का है, रामकिंकर बैस का है या फिर राम कुमार का है। तो मुर्गी के साथ जो संथाल महिला चित्रण है मित्रों, वो मूल रूप से रामकिंकर बैस ने बनाया है। सही जवाब सी के साथ आएगा, C is the right answer लगाना। फिर बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन 110 नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा। प्रसिद्ध मुगल चित्रकार मीर सैयद अली ने अधिकांश लघु चित्र किस मुगल सम्राट के संरक्षण में तैयार किए? नाम दिया गया अकबर के समय बढ़िया चित्र तैयार किए, शाहजहां के समय किए, जहांगीर के समय किए या फिर औरंगजेब के समय किए। अब मीर सैयद अली और ख्वाजा अबू समद सिराजी आप जानते हैं किसके काल में ज़्यादा बढ़िया कार्य करेंगे, तो सबसे पहले उनको आप आपको अकबर के साथ लगाना होगा, क्योंकि आप जानते हैं मीर सैयद अली और ख्वाजा अबू समद सिराजी आते तो हुमायूं के काल में हैं, बढ़िया चितेरे माने जाते हैं, लेकिन जब काम की बात आती है तब आंसर्स आपको क्या लगाना होता है, मीर सैयद अली अकबर के साथ लगाना होता है। First is the right answers बनाना होता है। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन 111 नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा। पूछा गया प्रांतीय मुगल शैली चित्रकला किसके शासनकाल में विकसित हुई? नाम है बाबर के काल में, शाहजहां के काल में, अकबर के काल में या फिर औरंगजेब के काल में। प्रांतीय मुगल शैली चित्रकला किसके शासनकाल में विकसित हुई? तो शासक का नाम होगा मूल रूप से औरंगजेब। औरंगजेब। प्रांतीय मुगल शैली मतलब छोटी छोटी लघु चित्रण शैली जो स्टार्ट हो जाती हैं। जब औरंगजेब अपने यहाँ से भगाना स्टार्ट करेगा चित्रकारों को, तब वो छोटी छोटी प्रांतों में जाएंगे तो वहाँ वहाँ की शैलियों को जो है उकेरना स्टार्ट करेंगे, इसीलिए वहाँ की शैलियों पे मुगलिया प्रभाव दिखाई देता है। ये भी क्वेश्चन खूब ज़्यादा पूछा जाता है। अगला क्वेश्चन 112 नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा। पूछा गया वीरेश्वर सेन, वीरेश्वर सेन इसके लिए मुख्य वेत्ता थे, छाप के लिए, वास चित्रण के लिए, मूर्ति के लिए या फिर दृश्य चित्र के लिए। तो वीरेश्वर सेन इसके लिए विख्यात थे, जो है वीरेश्वर सेन ज़्यादा फेमस है दृश्य चित्रण के लिए। तो सही जवाब आपको वीरेश्वर सेन के लिए दृश्य चित्र लगाना होगा। D is the right answer. देख के चित्र बना दो, वो है वीरेश्वर सेन। ठीक है, बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन 113 नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा। पूछा गया किंग और वल्चर और ग्राफिन, वल्चर और ग्राफिन पूछे या फिर किंग पूछे, किसने चित्रित किया? मंसूर ने, बेहजाद ने, बसावन ने या फिर मीर सैयद अली ने। किंग की बात हो या फिर वल्चर और ग्राफिन की बात हो, बढ़िया रचना है, मंसूर के द्वारा बनाई जाती है। First is the right answer बनाना। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन एक सौ चौदह नंबर आपकी स्क्रीन पे है।
मुगल चित्रकला में व्यक्ति चित्रण को किसके नाम से जाना जाता है? व्यक्ति चित्रण को लघु चित्र कहते हैं, सभी ही कहते हैं, भित्ति चित्र कहते हैं या फिर पटचित्र कहते हैं। तो मुगल काल में जो व्यक्ति चित्रण था उसका नाम था सभी ही, यानी पोर्ट्रेट। तो सही जवाब सी के साथ बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। 115 नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे ये रहा। संस्कृति क्या सूचित करती है? नाम दिया गया युद्ध सूचित करेगी, मानसिक विकास सूचित करेगी, आमोद प्रमोद दिखाएगी या फिर देश विस्तार दिखाएगी। संस्कृत क्या सूचित करती है? संस्कृत क्या सूचित करती है? तो मानसिक विकास दर्शाती है। सही जवाब सी के साथ बनेगा। C is the right answer से बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन 116 नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा। किन दो चित्रकारों ने वाराणसी श्रृंखला वाराणसी श्रृंखला पे काम किया? नाम रामकुमार मकबूल फिदा हुसैन है, K S Kulkarni N S Bendre है, शैलोज मुखर्जी रामकुमार है और इसमें से कोई नहीं भी है। किन दो चित्रकारों ने वाराणसी श्रृंखला बढ़िया से बनाई? तो आप जानते हैं एक तो नाम रामकुमार का है, दूसरा नाम मकबूल फिदा हुसैन लगाओ। सही जवाब फर्स्ट के साथ पाओ, इज द राइट आंसर लगाओ मित्रों। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। 117 नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे रहा। हंगेरियन जिप्सी गर्ल उन्नीस सौ बत्तीस की रचना है, किसका चित्र है? अमृता शेरगिल का है, नलिनी मौलनी का है, माधवी पारेख का है या फिर नसरीन मोहम्मदी का है। सही जवाब क्या बनेगा? तो आप जानते हैं हंगेरियन जिप्सी गर्ल जिसका जन्म हंगरी में हुआ हो वो बनाएगा। सही जवाब अमृता शेरगिल बनेंगी। सी इज़ द नहीं, A is the right answer लगाना। सही जवाब ए के साथ बनाना, A is the right answer. ठीक है, बढ़ेंगे अगले क्वेश्चंस की तरफ। अगला क्वेश्चन 118 नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा। आपसे पूछ रहा है वर्ष उन्नीस सौ उनतालीस ईस्वी में निर्मित रामकिंकर की पहली अमूर्त रचना का शीर्षक क्या था? नाम दिया गया मिथुन है, लैंड स्टैंड लैंप स्टैंड है, मंथ देवयानी है या फिर इनमें से कोई नहीं। रामकिंकर बैज की जो पहली रचना है उसका शीर्षक क्या रहा? तो लैंप स्टैंड रहा। सही जवाब सी के साथ देना होगा, C is the right answer लगाना होगा। फिर बढ़ेंगे अगले क्वेश्चंस की तरफ। अगला क्वेश्चन एक सौ उन्नीस नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा। पूछा गया कांगड़ा की चित्रकला का विकास किस राजा के समय हुआ? कांगड़ा चित्रकला घमंड चंद्र में आई, रणवीर सिंह में आई, संसार चंद्र में आई या फिर अनिरुद्ध सिंह में आई? तो कांगड़ा चित्रकला की अगर बात होती है तो सही जवाब संसार चंद्र बनता है, B is the right answer बनता है। फिर बढ़ेंगे अगले क्वेश्चंस की तरफ। अगला क्वेश्चन 120 नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा। आपसे पूछा गया लामा मिलारेम्पा, लामा मिलारेम्पा नामक प्रिंट के रचनाकार कौन है? नाम है के जी सुब्रमण्यम है, कव्वल कृष्ण है, जैनुल आब्दीन है या फिर चित्त प्रसाद है। लामा मिलारेम्पा नामक प्रिंट रचना किसकी है? तो आप जानते हैं कव्वल कृष्ण की है। सही जवाब सी के साथ देना होता है, C is the right answer बनाओ। फिर बढ़ेंगे अगले क्वेश्चंस की तरफ। अगला क्वेश्चन 121 नंबर आपकी स्क्रीन पे रहा। आपसे पूछ रहा है गढ़वाल स्कूल पहाड़ी मास्टर, गढ़वाल स्कूल पहाड़ी मास्टर, कोई पेंटर ऑफ नॉर्दर्न इंडिया शीर्षक पुस्तक के रचयिता कौन है? रविन्द्रनाथ टैगोर हैं, जी एन टैगोर हैं, ए एन टैगोर हैं या फिर बी एन गोस्वामी हैं। आपको बताना गढ़वाल स्कूल पहाड़ी में जो है मास्टर कोई पेंटर ऑफ नॉर्दर्न इंडिया शीर्षक वाली जो पुस्तक लिखी जाती है किसकी है? बी एन गोस्वामी की है। सही जवाब डी के साथ देना होगा, D is the right answer. बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। 122 नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे ये रहा। पूछा गया वास पेंटिंग का आरंभ किस महाविद्यालय से हुआ? दिल्ली से, कोलकाता से, लखनऊ से या फिर शांति निकेतन से। वास, वास तकनीकी तो आप जानते हैं कोलकाता स्टार्ट होगा। सही जवाब सी के साथ देना होगा। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चंस की तरफ। अगला क्वेश्चन 123 नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा। आपसे पूछ रहा है कि भारतीय, आधुनिक भारतीय चित्रकला का जो इतिहास आरंभ होता है कहाँ से? मद्रास से, बंगाल से, कलकत्ता से या फिर इनमें से कोई नहीं। आधुनिक भारतीय चित्रकला का जो इतिहास स्टार्ट होता है मित्रों बंगाल से स्टार्ट होता है। तो सही जवाब बंगाल देना होगा, B is the right answer बनाना होगा। फिर बढ़ेंगे अगले क्वेश्चंस की तरफ। सेकंड लास्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे ये रहा। पूछा गया अवनी बाबू की पहली चित्र श्रृंखला है बुद्ध है, औरंगजेब है, राधा कृष्ण है या फिर कोई नहीं। तो अवनी बाबू की जो पहली चित्र श्रृंखला तैयार होती है वो राधा कृष्ण तैयार होती है। तो सही जवाब आपको बी के साथ देना होगा, B is the right answer दर्शाना होगा। फिर बढ़ेंगे अंतिम क्वेश्चंस की तरफ। 125 नंबर क्वेश्चन अंतिम क्वेश्चन से भंवर, भंवर यानी वर्लपूल किसकी प्रसिद्ध कृति है? भंवर को सोमनाथ होर ने बनाया, जी एन टैगोर ने बनाया, कृष्ण रेड्डी ने बनाया या फिर कंवल कृष्ण ने बनाया। सही जवाब आपको देना है भंवर के लिए। वर्लपूल की अगर बात होती है मित्रों तो सही जवाब जो है कृष्ण रेड्डी के साथ बनता है, B is the right answer बनता है। ओवरऑल ये प्रेक्टिस पेपर-17 कंप्लीट होता है। प्रेक्टिस पेपर-17 में आप लोगों का स्कोर क्या रहा ये ज़रूर बताना है। 125 में कितने क्वेश्चंस आपके सही गए। दूसरी बात ये ज़रूर बताना है पेपर मॉडरेट था, इजी था, इजी टू मॉडरेट था या फिर मॉडरेट टू हार्ड था, ये आपको कमेंट बॉक्स में छापना है। चैनल पे नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना, बेल आइकन जरूर प्रेस करना जिससे कि नोटिफिकेशन टाइम से मिले और आप चैनल का भरपूर लाभ टाइम से ले सकें। मिलते हैं सुन में, तब तक के लिए दिल से सल्यूट, जय हिंद।